नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके YouTube channel top trending GK में। दोस्तों इस वीडियो में देखने वाले हैं Delhi Police Constable Exam 30 November 2023 के प्रथम पारी में पूछे गए जीके के सवाल। तो यहाँ पर एग्जैक्टली 41 सवाल मिले हैं 50 में से स्टूडेंट ने टेलीग्राम पर सेंड किए हैं। इसकी pdf फाइल भी आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। न्यू कैंडिडेट जो टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर टेलीग्राम पे आपको सर्च करना है at the rate trend G K, तो वहाँ से आप डायरेक्टली ज्वाइन हो सकते हो। इससे पहले कि भी आपको वहाँ पर pdf फाइल मिल जाएगी। तो शुरुआत करते हैं 41 30 नंबर प्रथम पारी में पूछे गए सवाल। देखते हैं पहला सवाल, भजन सोपारी किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? भजन सोपारी का संबंध है दोस्तों संतूर। जो संतूर म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट है उनके प्लेयर हैं भजन सोपारी। संतूर वादक में नाम आता है शिव कुमार शर्मा का, भजन सोपारी का और पंडित तरुण भट्टाचार्य का। पोपिर नृत्य किस राज्य में प्रचलित है? पोपिर डांस का पूछा तो ये अरुणाचल प्रदेश का डांस है। ये नृत्य देवी मोपिन वानर को एक श्रद्धांजलि है। तो मोपिन फेस्टिवल पर पोपिर डांस किया जाता है अरुणाचल प्रदेश में। नेक्स्ट सवाल जो पूछा गया है उसका आंसर जिसको पता बता सकते हो, कॉमा एंड करुआ क्या है? वैसे कॉमा जनजाति भी है लेकिन वो थोड़ी विदेशी जनजाति, तो एग्जैक्टली इंडिया के बेस पर पूछा है तो क्या पूरा यदि टर्म सेम थी, स्पष्ट रूप से सवाल था तो कमेंट करना, और कुछ हमें इसमें संशोधन है तो बता सकते हो। अगला सवाल है, विकल्प में था कि ये कोई ज्वालामुखी है, पहाड़ी है या फिर कोई जनजाति है, क्या है कॉमा करुआ? The story of my experiment with truth किसकी आत्मकथा है दोस्तों? महात्मा गांधी जी का आत्मकथा है जो कि उन्होंने 1925 से 1929 के दरमियान पब्लिश की थी। The story of my experiment with truth, तो माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ है महात्मा गांधी जी की आत्मकथा। अगला सवाल देखें, उससे पहले ध्यान दो, अभी कुछ घंटों में यदि आप वीडियो देख रहे हो तो आप लक्की हो, क्योंकि अभी आपको पता है 30 नवंबर तक टेस्ट बुक पास की प्राइस है, इसके बाद 1 दिसंबर को बढ़ने वाली, तो आज लास्ट डेट है बेहतरीन ऑफर का। ये ऑफ़र बहुत कम बार आता है, 2-3 मंथ में एक बार आता है। तो टेक्स्ट बुक पास जो अभी तक नहीं लिया स्टूडेंट ने, बात कर रहा हूँ जो एसएससी जीडी या फिर आने वाले रेलवे एग्जाम को टारगेट कर रहे हैं, तो एक बार आप पास ले लो। पास में क्या है, जो भी एग्जाम आएगा उसका मॉक टेस्ट दे सकते हो, यानी एक साल में 750 एग्जाम्स के आप मॉक टेस्ट जो चाहे उस एग्जाम्स का मॉक टेस्ट दे सकते हो, आप फ्री दे सकते हो, कोई भी मॉक टेस्ट है सभी एग्जाम्स का। यहाँ पर टीटीजे के कूपन कोड यूज़ करने पर अभी आपको 12% का डिस्काउंट मिल रहा है टीटीजे के कूपन कोड से। तो टेक्स्ट बुक ऐप में जाना है, Pass Pro वाला सेलेक्ट कीजिएगा। Pass Pro में क्या होता है, प्रीवियस ईयर के जो भी पेपर है ना वो मॉक फॉर्म में आप अटेम्प्ट कर सकते हो। प्रीवियस ईयर के पेपर को मॉक टेस्ट के रूप में अटेम्प्ट कर पाएंगे, तो वो सारे प्रीवियस ईयर के पेपर भी इंक्लूड रहेंगे, सभी एग्जाम्स के इंक्लूड रहेंगे पीवाईक्यू, और उस पर आधारित मॉक टेस्ट रहेंगे। उसका एनालिसिस करना कहाँ पर गलतियाँ हो रही हैं, टाइम मैनेजमेंट को बेहतर करते हुए कम से कम 2 दिन में एक मॉक टेस्ट लगाते हुए आप प्रैक्टिस करेंगे तो ज़रूर आपका सिलेक्शन होगा। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टीटीजी के कूपन कोड से आप चेकआउट कर सकते हो।
दिल्ली विधानसभा का अधिकार किस क्षेत्र में कानून बनाने संबंधित है? तो दिल्ली विधानसभा है, विधानसभा है दोस्तों, एक तो राज्य सूची के तहत कानून बना सकती है ले और एक समवर्ती सूची के तहत। तो इन दो विषयों पर कोई भी राज्य की विधानसभा कानून बना सकती है। लेकिन दिल्ली है वो राज्य नहीं है, यूटी है, तो दिल्ली की विधानसभा है क्या सभी विषयों पर कानून बना सकती है जहाँ पर सभी राज्य बना सकते हैं? बिल्कुल। कुछ विषय हैं जैसे आर्टिकल दो सौ उनतालीस ए ए थ्री में ये प्रावधान है कि दिल्ली विधानसभा पुलिस, भूमि और लोक व्यवस्था छोड़कर, तो पुलिस, भूमि और लोक व्यवस्था इनको हटाकर राज्य सूची और समवर्ती सूची के सभी विषय पर कानून बना सकती है। तो ये तीन विषय है, पुलिस, भूमि और लोक व्यवस्था को छोड़कर। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? तो विवेकानंद ने की है। स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना है। रामकृष्ण जो परमहंस के ये शिष्य थे स्वामी विवेकानंद, तो इन, इन्होंने ही रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। एक मई अट्ठारह सौ सत्तानवे को रामकृष्ण मिशन की स्थापना की गई। इसके अतिरिक्त बात करूं, काफ़ी बार एग्जाम आता है, आत्मीय सभा की स्थापना किसने की? राममोहन राय ने की थी अठारह सौ पंद्रह कलकत्ता में। सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना गोपाल कृष्ण गोखले ने उन्नीस सौ पाँच में की। ब्रह्मा समाज की स्थापना राजा राममोहन राय ने अठारह सौ अट्ठाईस में कोलकाता में की। धर्म समाज की स्थापना राधाकांत देव ने की अठारह सौ उनतीस में कोलकाता में। आर्य समाज की स्थापना दयानंद सरस्वती ने अठारह सौ पचहत्तर में की। एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना विलियम जोन्स ने सत्रह सौ चौरासी में की। तत्वबोधिनी सभा की स्थापना देवेंद्रनाथ ने अठारह सौ उनतालीस में की। वे समाज की स्थापना केशव चंद्र सेन ने अठारह सौ चौसठ में की। प्रार्थना समाज की स्थापना आत्मानंद पांडुरंग, महादेव गोविंद रानाडे और इतिहासकार आर जी भंडारकर ने की अठारह सौ सड़सठ में। नेक्स्ट सवाल है, संविधान में मौलिक कर्तव्यों को किस संशोधन के तहत जोड़ा गया था? तो फंडामेंटल जो ड्यूटीज हैं वो शुरुआत में दस फंडामेंटल ड्यूटीज ऐड की गई बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में, और ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य एट्टी सिक्स कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट दो हज़ार दो के जरिए ऐड किया गया, जो के वाला मौलिक कर्तव्य है, इक्यावन क में रहते हैं ना मौलिक कर्तव्य, तो इक्यावन क में के वाला मौलिक कर्तव्य ग्यारहवा है। नेक्स्ट है, सर्वोच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र को बढ़ाने की शक्ति किसके पास है? सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट के अधिकार क्षेत्र को बढ़ाने की शक्ति है दोस्तों पार्लियामेंट के पास में, संसद के पास में, संसदीय कानून बनाती है। तो संविधान में वर्णित क्षेत्राधिकारों के अलावा संसद द्वारा इस संबंध में कानून बनाकर सर्वोच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार को बढ़ाया जा सकता है। संविधान का आर्टिकल एक सौ अड़तीस कानून बनाकर सर्वोच्च न्यायालय को अतिरिक्त क्षेत्राधिकार देने की संसद की शक्ति से संबंधित है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। यहाँ पर एक आपका इकोनॉमिक का सवाल है, फॉर्मूला बेस्ड सवाल है। एग्जैक्टली इसमें कुछ सवाल में मिस्टेक या फिर स्टूडेंट सही तरीके से नहीं भेज रहा है, भेजा है सवाल को। इसमें एनएनपी की वैल्यू थी या फिर किसकी वैल्यू दे रखी थी। यदि एनएनपी की वैल्यू दस हज़ार है, शुद्ध विदेशी आय है वो आपको पाँच सौ दे रखी है, मूल्यह्रास दो सौ है, तो एनडीपी का पूछा है। तो एनडीपी का वैसे फॉर्मूला रहता है जीडीपी में से मूल्यह्रास माइनस करना है। एनएनपी से आपको जीडीपी निकालना है तो एनएनपी से जीएनपी निकल सकती है, लेकिन एनएनपी आपको पता है जीएनपी में से डेप्रिसिएशन माइनस करें तो आपके एनएनपी आ जाएगी। लेकिन यहाँ पर जीडीपी निकालने के लिए आपको ये पूरा consumption, government expenditure, investment, export minus import ये पता होना चाहिए, या फिर जीडीपी निकाल के निकालने के लिए आपको जीएनपी पता होना चाहिए।
अब जीएनपी आप निकाल सकते हो एनएनपी से, क्योंकि एनएनपी दे रखी है तो जीएनपी आपके निकल जाएगी। तो जीएनपी की वैल्यू यहाँ पर यदि आप रखेंगे तो क्या जीडीपी की वैल्यू निकल जाएगी? तो इसके लिए भी आपके पास एक वैल्यू है, शुद्ध विदेशी आय, यानी एक्स माइनस एम आपको दे रखी है, बिल्कुल यहाँ से हो जाएगा ये काम। जीएनपी में आपको क्या करना है, जीडीपी निकल जाएगी, जैसे कि यहाँ से आपको जीएनपी निकाल देनी है, तो जीएनपी क्या हो जाएगी, एनएनपी प्लस डेप्रिसिएशन। एनएनपी आपके दस हज़ार है और डेप्रिसिएशन है दो सौ, तो दस हज़ार दो सौ आपके हो जाएगी, दस हज़ार दो सौ ये हो गई जीएनपी। अब जीएनपी यदि दस हज़ार दो सौ है तो यहाँ से आपके निकल के आ जाएगी जीडीपी। जीडीपी कितनी निकल के आएगी, जीडीपी बराबर जीएनपी माइनस ये शुद्ध विदेशी आय। तो जीएनपी ये हो गया, इनमें से शुद्ध विदेशी आय पाँच सौ माइनस कर दो तो नौ हज़ार आठ सौ, सॉरी सात सौ सत्तानवे सौ। तो जीडीपी यदि सत्तानवे सौ है तो एनडीपी क्या आ जाएगी, एनडीपी बराबर जीडीपी में से डेप्रिसिएशन माइनस करना, तो जीडीपी में से दो सौ रुपये और माइनस कर दो तो ये आपके नौ हज़ार पाँच सौ रुपये एनडीपी आनी चाहिए। तो इसके लिए आपको क्या है, एनडीपी का फॉर्मूला, जीएनपी का फॉर्मूला, एनएनपी का फॉर्मूला, सभी फॉर्मूले यूज हो रहे हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट अपना सवाल है, हनुका त्यौहार कहाँ मनाया जाता है? हनुका त्यौहार की बात करें तो यहूदी समुदाय जो ज़्यादातर कोलकाता, कोची और दिल्ली में है, उनके द्वारा यह ये हनुका फेस्टिवल मनाया जाता है। यहूदी समुदाय के द्वारा विशेषकर सबसे अधिक जो कोलकाता में मनाते हैं हनुका फेस्टिवल। आठ दिवसीय यहूदी शीतकालीन रोशनी के त्यौहार को हनुका कहा जाता है, जो कि हिब्रू कैलेंडर के में किसलेव के महीने के पच्चीसवें दिन से शुरू होता है। हनुका का अर्थ होता है हिब्रू में समर्पण। अगला सवाल देखते हैं, जनगणना 2011 के अनुसार सबसे कम साक्षरता किसकी है? सबसे कम साक्षरता दोस्तों यहाँ पर इस टाइप से पूछा है कि महिलाओं की है या फिर पुरुष की है। तो महिलाओं की साक्षरता सबसे कम है पैंसठ पॉइंट छियालीस है, पुरुषों की बयासी पॉइंट चौदह है। भारत की चौहत्तर फीसदी है। और सबसे कम महिला साक्षरता की बात करें तो वो राजस्थान में है, सबसे कम पुरुष साक्षरता बिहार में है। पुरुष साक्षरता लक्षद्वीप में सबसे अधिक है, उसके बाद केरल में है, और महिला साक्षरता केरल में सबसे अधिक है, फिर मिजोरम में है। भारत की साक्षरता चौहत्तर पॉइंट जीरो चार है। और नेक्स्ट यहाँ पर सवाल देखते हैं, बिहार की साक्षरता दर वैसे ओवरऑल राज्य में सबसे कम है तिरसठ पॉइंट बयासी फीसदी। दक्षिण गंगा के नाम से किस नदी को जाना जाता है? दक्षिण गंगा कहा जाता है दोस्तों गोदावरी को, और कावेरी नदी को दक्षिण भारत की गंगा, यदि भारत इंक्लूड हो जाए बीच में, दक्षिण भारत की गंगा तो कावेरी है और गोदावरी है दक्षिण गंगा। उन्नीस सौ इक्यानवे में नई आर्थिक नीति आई थी, उसका कारण क्या था कि भारत में विदेशी रिजर्व था ही नहीं, फॉरेन रिजर्व बहुत कम था भारत के पास में। तो विदेशी रिजर्व को बढ़ाने के लिए यहाँ पर विशेषकर नई आर्थिक नीति में एलपीजी लाया गया, उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण की नीति आई उन्नीस सौ इक्यानवे में। उस समय पूछा कि विदेशी रिजर्व था कितना, तो फॉरेन रिजर्व था दोस्तों पाँच पॉइंट आठ बिलियन डॉलर। कितना? पाँच पॉइंट आठ बिलियन डॉलर था फॉरेन रिजर्व। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, भारत किस मार्ग से विदेशों में सबसे ज़्यादा गुड्स का परिवहन करता है? भारत से जो गुड्स है या फिर व्यापार होता है विदेशों में वो सबसे ज़्यादा समुद्री परिवहन से होता है। तो भारत का जो विदेशी व्यापार है उसमें 95 से 70 फीसदी समुद्री मार्ग से चलता है ये।
नेक्स्ट यहाँ पर डिजीज़ का है टिटनेस, टाइफाइड, रेबीज रोग है, इससे संबंधित सम्मिलित करना था। एक और रोग था वो शायद स्टूडेंट ने सही नहीं भेजा था। टिटनेस को दोस्तों धनु स्तंभ भी कहा जाता है, लोग जो धनु स्तंभ। और टिटनेस रोग होता है बैक्टीरिया के कारण, टाइफाइड भी बैक्टीरिया के कारण, रेबीज वायरस जनित रोग है। टिटनेस रोग है, ये बैक्टीरिया का नाम है क्लोस्ट्रीडियम, बैक्टीरियम क्लोस्ट्रीडियम के कारण होता है टिटनेस रोग। और ये मांसपेशियों में दर्द करने वाले ऐंठन पैदा करता है जो तंत्रिकाओं पर असर करता है। टाइफाइड जो एक बुखार आ जाता है और ये दूषित भोजन और पानी के माध्यम से फैल जाता है टाइफाइड। और टाइफाइड होता है जीवाणु जिसका नाम है सल्मोनेला टाइफी। रेबीज डिजीज है ये दोस्तों संक्रमित पशुओं की लार से मनुष्य में फैलता है। तो पशुओं की लार से मनुष्य में, विशेषकर पशुओं में कुत्तों से, मानव में जो होता है ना रेबीज, वो कुत्तों से ह्यूमन में ट्रांसफर हो जाता है नाइन्टी परसेंटेज। और रेबीज रोग होने से हाइड्रोफोबिया हो जाता है, पानी से डर लगना स्टार्ट हो जाता है। रेबीज जो रोग हैं ये दोस्तों जीनस लिसा वायरस में न्यू, न्यूरोट्रोपिक वायरस के कारण होता है और मस्तिष्क पर ये अटैक कर देता है। एफडीआई की फुल फॉर्म क्या है? Foreign direct investment. Mahatma Buddha Jayanti को किस रूप में मनाया जाता है? वैशाख एक फेस्टिवल है, वैशाख उत्सव है जो बुद्ध पूर्णिमा को मनाया जाता है, वैशाख उत्सव है। उस दिन बुद्ध पूर्णिमा को मनाते हैं, वैशाख उत्सव इसे कहते हैं। तो ये वैशाख उत्सव है, इस दिन गौतम बुद्ध का जन्म हुआ, महापरिनिर्वाण भी हुआ, ज्ञान की प्राप्ति भी इसी वैशाख पूर्णिमा को हुई, जिसे गौतम बुद्ध का जन्म हुआ उसे बुद्ध पूर्णिमा, ये वैशाख माह की पूर्णिमा तिथि है, वैशाख फेस्टिवल मनाते हैं। विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया और विधायी प्रक्रिया, अब यहाँ पर विधायी प्रक्रिया से पूछा तो ब्रिटेन से ली गई और विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया है तो जापान से ली गई है। नेक्स्ट वाला देखते हैं, भगत सिंह और किसने दिल्ली असेंबली में बम फेंके थे? भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने उन्नीस सौ उनतीस, उन्नीस उनतीस में आठ अप्रैल को दिल्ली असेंबली में बम फेंके और इसका कारण था मजदूर विरोधी दो बिल थे, पब्लिक सेफ्टी बिल और ट्रेड डिस्प्यूट बिल, इनके विरोध में। उन्नीस सौ इक्यानवे में जो आर्थिक मंदी आई थी उसमें क्या टारगेट में नहीं था, आर्थिक मंदी का टारगेट क्या था? तो आर्थिक मंदी में एलपीजी लाया गया था, उदारीकरण, निजीकरण, वैश्वीकरण था। और ये जो आर्थिक नीति पीवी नरसिम्हा राव के नेतृत्व में आई, इसका प्रमुख उद्देश्य भारतीय अर्थव्यवस्था को वैश्वीकरण के क्षेत्र में उतारना और उसे बाजार में एक नई दिशा प्रदान करना था। नेक्स्ट वाले समाज के कमजोर वर्ग के जो गरीब तबका है उनको कानूनी सहायता प्रदान करना और फ्री में सभी के लिए और न्याय सुनिश्चित करने के लिए एक समान कानून हो और फ्री में गरीब जो लोग हैं उनको कानून की सहायता मिल सके, इसके लिए आर्टिकल उनतालीस ए में प्रावधान किया गया है। फ्री कानूनी सहायता गरीबों के लिए आर्टिकल उनतालीस ए में है। तो ये बाद में ऐड किया गया, उनतालीस ए है तो ये पीछे ए भी लग रहा है, इसको बाद में ऐड किया गया है, शुरुआत में जो आर्टिकल थे उसमें इंक्लूड नहीं था। अब ये ऐड किए गए हैं बयालीसवें अमेंडमेंट उन्नीस सौ छिहत्तर में, उनतालीस ए ऐड किया गया, तैंतालीस ए ऐड किया गया, अड़तालीस ए ऐड किया गया। तैंतालीस ए में उद्योगों के प्रबंधन में श्रमिकों की भागीदारी है। अड़तालीस ए में रक्षा और पर्यावरण को बेहतर बनाने और जंगल और वन और वन्य जीवन की रक्षा है।
और बाकी यहाँ पर उनतालीस ए बी सी, आपको उनतालीस ए में था फ्री विधिक सहायता, उनतालीस बी में क्या है, समुदाय के भौतिक संसाधनों का स्वामित्व और नियंत्रण इस प्रकार बंटा हो जिससे सामूहिक हित सर्वोत्तम हो। इसमें एक सवाल पूछा जाता है उनतालीस डी से याद रखना है, पुरुष और स्त्रियों दोनों का समान कार्य के लिए समान वेतन हो, ये उनतालीस डी का आर्टिकल है। कांग्रेस के किस अधिवेशन में साइमन कमीशन के बहिष्कार के नारे का प्रयोग किया गया? साइमन कमीशन भारत आया था 1928 में, 3 फरवरी को साइमन कमीशन भारत पहुंचा और यहाँ पर अधिवेशन इससे पहले 1927 में हुआ था मद्रास का कांग्रेस अधिवेशन, इसमें साइमन कमीशन के बहिष्कार का फैसला लिया गया मद्रास कांग्रेस अधिवेशन 1927 में। नेक्स्ट है फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 के कौन से संस्करण का आयोजन है? वो अक्टूबर से 30 अक्टूबर को हुआ 2022 में। तो ये सातवां संस्करण था अंडर 17 महिला विश्व कप जो इंडिया में आयोजित हुआ। तो FIFA under 17 women world cup Bharat में हुआ जिसमें चैंपियन टीम स्पेन रही है। नेक्स्ट अभी 2023 में नवंबर दिसंबर में अभी होगा फीफा अंडर 17 वर्ल्ड कप होगा, वो इंडोनेशिया में होगा। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं, निर्मल पुस्तक के लेखक कौन है? निर्मला दोस्तों, निर्मला पुस्तक, तो यहाँ पर आपको मुंशी प्रेमचंद की इनके द्वारा रचित रचनाएं, उपन्यास वगैरह पता होना चाहिए। तो मुंशी प्रेमचंद के द्वारा लिखित उपन्यास में निर्मला भी शामिल है। इसके अतिरिक्त सेवा सदन, प्रेम आश्रम, रंगभूमि, निर्मला, गबन, कर्मभूमि, गोदान, ये सभी ये जो रचनाएं हैं मुंशी प्रेमचंद के द्वारा रचित है। किस पंचवर्षीय योजना के बाद पंचवर्षीय योजना को बंद किया गया? यानी अंतिम पंचवर्षीय योजना थी 12वीं और जो 2012 से 2017 तक चली थी। लाई हरोबा उत्सव कहाँ मनाया जाता है? लाई हरोबा फेस्टिवल मणिपुर में मनाया जाता है। लाई हरोबा का अर्थ है देवताओं का आमोद प्रमोद, तो लाई हारोबा फेस्टिवल है मणिपुर का, लाई हारोबा मणिपुर का। विलासिनी नाट्यम और वीर नाट्यम किस राज्य से संबंधित है? आंध्र प्रदेश के ये वीर नाट्यम है ना और विलासिनी नाट्यम ये आंध्र प्रदेश से संबंधित डांस है। तो वीर, वीर नाट्यम है आंध्र प्रदेश का। दांतों का अनियमित विकास किस विटामिन की कमी से होते हैं? टेढ़े मेढ़े दांत हो जाने, अनियमित रूप से उनका बढ़ जाना, विकास हो जाना, ये विटामिन डी की कमी है दोस्तों। विटामिन डी में होता, डी से ही कैल्शियम और फास्फेट काम में आते हैं। कैल्शियम और फास्फेट है शरीर में कब आप ग्रहण कर पाएंगे? जब विटामिन डी आपके पास होगा। तो विटामिन डी से दांतों का अनियमित विकास है वो नहीं होता, ज़्यादा होता नहीं होता, कमी से हो जाता है। मसूड़ों के जो दांत के मसूड़े हैं उनके स्वास्थ्य के लिए विटामिन सी आवश्यक है दोस्तों। नेक्स्ट सवाल है, प्रच्छन्न बेरोजगारी किससे संबंधित है? तो बेरोजगारी जो प्रत्यक्ष रूप से आपको न दिखाई दे वो प्रच्छन्न है, प्रत्यक्ष रूप से नहीं दिखाई दे रही, इसका मतलब वो बेरोजगारी किस टाइप के उदाहरण देखते हैं। माना किसी परिवार में 8 सदस्य हैं, सभी कृषि में लगे हुए हैं। अब खेत तो फिक्स है कि भाई आपका पास 2 हेक्टेयर की भूमि है, ठीक है, अब उसमें खेती की गई है, उसमें चाहे 3 सदस्य काम करो, चाहे 5 करो, चाहे 8 करो, उसमें जो प्रोडक्शन है वो तो फिक्स होना है, कितने सदस्य ले उसका प्रोडक्शन तो फिक्स है। तो यहाँ पर आपको दिखती नहीं है प्रच्छन्न बेरोजगारी में, लोग काम में लगे हुए फिर भी वो एक तरीके से बेरोजगार है क्योंकि वहाँ पर प्रोडक्शन वो लिमिटेड है, ठीक है। तो प्रच्छन्न बेरोजगारी जो प्रत्यक्ष रूप से न दिखे।
दंती दुर्ग एक के बाद राष्ट्रकूट वंश का शासक कौन था? दंती दुर्ग फर्स्ट, दंती दुर्ग के बाद राष्ट्रकूट वंश का शासक था दोस्तों कृष्ण फर्स्ट। कृष्ण फर्स्ट ने बद्री कीर्तिवर्मन वन को परास्त करके राष्ट्रकूट साम्राज्य का अधिग्रहण कर लिया। दंती दुर्ग के बाद दंती दुर्ग के चासा कृष्ण फर्स्ट ने, ठीक है। दंती दुर्ग 335 से 756 तक हैं। ये हैं दोस्तों राष्ट्रकूट डायनेस्टी के जनक फाउंडर हैं। कृष्ण वन के बाद गोविंद वंश सिंहासन पर बैठे थे। सातवाहन वंश के शासक शातकर्णी प्रथम की राजधानी थी प्रतिष्ठान, ठीक है। सिमुक सातवाहन वंश का संस्थापक था। नेक्स्ट अपना सवाल है, कुमुदिनी लाखिया ये किस नृत्य से संबंधित है? कुमुदिनी लाखिया गुजरात से हैं और नृत्य की बात करें तो कथक डांस की डांसर है। कुमुदिनी लाखिया गुजरात से कथक डांसर है और कुमुदिनी लाखिया ने Kadam school of dance and music उन्नीस सौ सड़सठ में स्थापित की थी, भारतीय नृत्य और संगीत का एक संस्थान। स्त्री पुरुष तुलना पुस्तक के लेखक कौन है? स्त्री पुरुष तुलना पुस्तक के लेखक है ताराबाई शिंदे। वर्ष अठारह सौ बयासी में प्रकाशित हुई है स्त्री पुरुष तुलना। तो स्त्री पुरुष तुलना पुस्तक के लेखक ताराबाई शिंदे अठारह सौ बयासी में पब्लिश हुई। कैलाश मंदिर कौन से चट्टान के पत्थर से बना हुआ है? कैलाश मंदिर की बात करें तो बेसाल्ट चट्टान से बना हुआ है। कैलाश मंदिर महाराष्ट्र के प्रसिद्ध पर्यटन स्थलों में से एक है जो एलोरा की गुफाओं में स्थित है। तो कैलाश मंदिर कहाँ पर है? एलोरा जो औरंगाबाद महाराष्ट्र में गुफाएं हैं वहीं पर कैलाश मंदिर है। ये मंदिर दुनिया भर में एक ही पत्थर को, एक ही पत्थर की शिला को यहाँ पर काट कर ये मंदिर बनाया गया है, मूर्ति बनाई गई है। इसको राष्ट्रकूट वंश के महाराजा कृष्णा प्रथम के समय निर्मित किया गया था। कैलाश टेम्पल राष्ट्रकूट वंश के महाराजा कृष्ण प्रथम के समय बनाया गया था। P W L pro wrestling league का पहला संस्करण कब हुआ? प्रो रेसलिंग लीग का पहला संस्करण 2015 में हुआ। 2019 संस्करण में विजेता हरियाणा हेमर्स रही है प्रो रेसलिंग लीग की। अब देखिएगा 2022 में जो कबड्डी का प्रो कबड्डी लीग की शुरुआत हुई है 2014 में, ठीक है। पी डब्ल्यू एल 2015 में, इससे पहले प्रो कबड्डी लीग 2014 में और नवा संस्करण 2022 में हुआ पी के एल का। अभी दसवां भी 2 दिसंबर से स्टार्ट होगा। तो नौवें एडिशन में जयपुर पिंक पैंथर्स है वो चैंपियन रही है। और वुमेन्स प्रीमियर लीग की शुरुआत पहला ही एडिशन 2023 में हुआ है जिसमें मुंबई इंडियन चैंपियन रही। प्रीमियर बैडमिंटन लीग 2016 में शुरुआत हुई बैडमिंटन लीग की। इंडियन सुपर लीग की अक्टूबर 2013 में शुरुआत हुई है। और नेक्स्ट सवाल देखते हैं, मिहिर सेन ने इंग्लिश चैनल कब पार किया था? अठारह सौ सॉरी उन्नीस सौ अट्ठावन में। मिहिर सेन जो एशिया के प्रथम या भारत के प्रथम नागरिक हैं जिन्होंने इंग्लिश चैनल को तैर कर पार किया है उन्नीस सौ अट्ठावन में। इंग्लिश चैनल किनके मध्य है? तो इंग्लिश चैनल की बात करें जो ये अटलांटिक ओशियन में है और इंग्लिश चैनल है तो ग्रेट ब्रिटेन को उत्तरी फ्रांस से अलग करता है। ये यूके है और यहाँ पर ये जो इंग्लिश चैनल है ये अलग करता है फ्रांस को। तो फ्रांस को यूके ग्रेट ब्रिटेन को ऊपर का जो उत्तरी फ्रांस है उससे सेपरेट करता है इंग्लिश चैनल। या फिर सागरों को कौन कौन से दो सागर को जोड़ता है इंग्लिश चैनल? तो उत्तरी सागर को अटलांटिक सागर से, दो सागर उत्तरी सागर और अटलांटिक सागर को कनेक्ट करता है इंग्लिश चैनल। अब मैं बात करूं इंग्लिश चैनल की, तो विश्व में इंग्लिश चैनल को पार करने वाली प्रथम महिला की बात करें तो वो है दोस्तों ग्रेट्रूड एडरली, यूएसए से हैं। 1926 में इंग्लिश चैनल को पार करने वाली प्रथम महिला है जी एडरली। और बात करूं इंग्लिश चैनल को पार करने वाले तैरकर प्रथम व्यक्ति कौन, तो प्रथम व्यक्ति 1875 में ग्रेट ब्रिटेन के कैप्टन मैथ्यू वेब बिना सहायता के इंग्लिश चैनल को सफलतापूर्वक तैरने वाले पहले व्यक्ति बने थे, वो है मैथ्यू वेब। कौन? वेब बने प्रथम व्यक्ति, एडरली बनी प्रथम महिला, मीर सैन इंग्लिश चैनल पार कर बनने वाले प्रथम भारतीय और पहले एशियाई बने। 27 सितंबर उन्नीस सौ अट्ठावन को ये इन्होंने रिकॉर्ड बनाया। First Indian woman who crossed English Channel, तो प्रथम भारतीय महिला जिन्होंने इंग्लिश चैनल क्रॉस किया वो है आरती शाह। प्रथम पुरुष है ओवरऑल में भी प्रथम मीर सैन है भारत के, आरती शाह महिलाओं में प्रथम है। आरती शाह ने उन्नीस सौ उनसठ में एशिया से ऐसा करने वाली प्रथम महिला तैराक बन गई है। आरती शाह को 1960 में पद्मश्री भी दिया गया। नेक्स्ट वाला देखते हैं यहाँ पर, कोशिका का पावर हाउस किसे कहा जाता है? शक्ति ग्रह कहा जाता है माइटोकॉन्ड्रिया को, पावर प्लांट पावर हाउस कह सकते हो। कोशिका के आत्मघाती थैली आप लाइसोसोम को कहते हो। एटीपी को कोशिका की ऊर्जा कहा जाता है। प्रोटीन की फैक्ट्री राइबोसोम को कहा जाता है। कोशिका झिल्ली कोशिका का रक्षक है। पानीपत का प्रथम युद्ध किनके मध्य हुआ? पानीपत के प्रथम युद्ध की बात करें तो ये युद्ध हुआ बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य। एक 21 अप्रैल 1526 को पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ जिसमें इब्राहिम लोदी की हार हुई और बाबर की जीत हुई। तो बाबर और लोदी के मध्य हुआ पानीपत का प्रथम युद्ध है। पानीपत का दूसरा युद्ध की बात करें तो 1556 में हुआ। पहला 1526 में, दूसरा 1556 में, तीसरा 1761 में हुआ। 1556 में पानीपत का द्वितीय युद्ध हुआ था। ये 5 नवंबर 1556 को अकबर के सेनापति बैरम खान और हेमू जो आदिल शाह सुर का सेनापति था, बैरम खान अकबर का सेनापति, हेमू आदिल शाह सुर के सेनापति के मध्य हुआ, जिसमें अकबर के जनरल खान जमान प्रथम और बैरम खान के लिए एक निर्णायक जीत थी और ये जीत हुई अकबर की। तीसरा युद्ध हुआ दोस्तों मराठा और अहमद शाह अब्दाली के मध्य हुआ, जिसमें अहमद शाह अब्दाली जो जिसे आप अहमद शाह दुरानी कहते हो वो जीते थे। फीफा वर्ल्ड कप 2022 में विजेता, फीफा वर्ल्ड कप 2022 अर्जेंटीना जीती है, उप विजेता फ्रांस रही है, तीसरे स्थान पर क्रोएशिया रही है, कतर में आयोजित हुआ। नेक्स्ट 2026 में फीफा हुआ कनाडा, मैक्सिको और यूएस में। फीफा का फुल फॉर्म ग्रुप डी में 2018 में आया था, federation international the football association. कौन सा अनुच्छेद राज्य वित्त पोषित स्कूलों में धार्मिक निर्देशों को प्रतिबंधित करता है? यानी ऐसे इंस्टीट्यूट जो कि राज्य के द्वारा संचालित होते हैं, राज्य उसमें पूरा वित्त पोषित, यानी एक गवर्नमेंट स्कूल जो राज्य में होते हैं उसमें धार्मिक निर्देशों को प्रतिबंधित करता है, वो आर्टिकल 28 करता है। मतलब कि राज्य के कोष से पूर्णतः बनाए गए किसी भी शैक्षणिक संस्थान में कोई धार्मिक निर्देश नहीं दिया जा सकना चाहिए, कोई भी धार्मिक निर्देश है वो नहीं दिया जा सकता है। 2011 के अनुसार सबसे गरीब राज्य कौन से? तो भारत में गरीबी के आंकड़े नीति आयोग ने 2011-12 में जारी किए, जिसमें सबसे गरीब था छत्तीसगढ़ 40 फीसदी, उसके बाद दादर नगर हवेली, फिर झारखंड, मणिपुर। सबसे कम गरीब था गोवा, उसके बाद केरल था।
अब ये आपके इकतालीस सवाल पूछे गए। एक सरंग का कोई सवाल है कि सरंग दो सरंग के बीच को क्या कहा जाता है, एग्जैक्ट क्या सवाल था बताना। तो ये आपके Delhi Police Constable Exam 30 November 2023 के प्रथम शिफ्ट में पूछे गए हैं। तो 30 नवंबर 2023 के पहले शिफ्ट के एनालिसिस के लगभग एग्जैक्ट सवाल इनमें से कितने करेक्ट हो रहे वो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। न्यू कैंडिडेट से जो मॉक टेस्ट सीरीज से नहीं जुड़े, कुछ ओवर्स के लिए डील है, लाभ उठा सकते हो। टेक्स्ट बुक ऐप में जाना है, TTGK कूपन कोड यूज़ करना है। ऐप, ऐप में आपको एक ऑप्शन मिलेगा Pass Pro का, थ्री डॉट है ना, उस पर क्लिक करेंगे तो Pass Pro का मिलेगा। Pass Pro पे सेलेक्ट कीजिएगा TTGK कूपन कोड यूज़ करते हुए। अभी उस डील को ले लीजिएगा, कुछ टाइम के लिए डील है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेकआउट कर सकते हो, क्योंकि एक दिसंबर से इसकी प्राइस बढ़ने वाली। धन्यवाद।